एलो फ्रेंट्स, वेल्कम टीजिके स्टेडी, तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं हिमाज़ा प्रदेश जो गॉर्णमेट जॉब है उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में, यह नोटिफिकेशन जो आया है वो आया है हिमाज़ा प्रदेश पब्लिक सर्विस क कि नोटिफिकेशन को और जल से जल वहीं पर जाकर इसके लिए अपलाई कर सकते हैं बट उनकी जनल के जनल के टागिरी वाले हैं वो सिरफ हिमाज़ा के उस कैटागिरी में फिलब कर सकते हैं टेस्ट जो आपका कंडक्ट होगा वो शिमला, मंडी, सुंदनगर जो भी आपके headquarters होते हैं वहाँ पर होगा प्री का जो होता है इसलिए बिस आगे हम discuss करेंगे तो आप बात करते हैं पोस्टों की सबसे पहलती है corporation में inspector की तो इसकी जो total post है वो 43 है जिसमें general की 6 है general BPL की 7 है general ward of freedom fighter की एक है SC की 13 है ठीके फिर SC BPL की इसमें है फिर ST की एक है ST BPL की है OBC की है और OBC BPL की है यानि कि सभी की जो है इस पर post दी गई है ऐसा नहीं है कि SC की नहीं है OBC की नहीं है या पिर किसी और की नहीं है ठीके और आपको जो fixed contractual amount मिलेगा यानि कि जो आपका contract period होगा 13,900 रुपे पर मंत मिलेगा ठीके contract basis बे सारी second जो है वो election department में election कानूगो तो इसकी जो total post है वो 7 है जनल की 2 है जनल BPL की 2 है SC की 2 है और OBC की 1 है इसमें ST की कोई भी post है election वाले section में ST वाले अगर भरना चाते है वो सिरफ corporation में inspector का भर सकते हैं election वाले section में वो नहीं भर सकते हैं और जो इनका payment होगी वो होगी 11,910 रुपे पर मत ठीके next इंडस्ट्री में extension officer contact basis वे 4 post हैं इसमें UR BPL की है 1 और SC की है 3 अब इसमें जनल वाले भी जो unreserved हैं वो नहीं भर सकते इसमें जनल BPL की 1 post है और साथी साथ SC की जो है वो 3 post हैं और OBC वाले आपने apply नहीं कर सकते 13,910 पे आपको payment की जाए मतलब अगर आप भरना चाते हो तो सभी जो भर पाएंगे वो भर पाएंगे corporation में ठीके तो ये total post हैं जिनके लिए आप फिलप कर सकते हैं दूसरी बात कैसे आपको apply करना है apply का आपको सभी को पता है कि आपको official website पर जाना है आपने allied बगरा के form भरे होंगे HS के भरे होंगे तहसिलदार नाइपते सिलदार के जब आप भरते हो तो उसी तरह से आपको सब कुछ यहां पर भरना है तो वो आपको मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है minimum qualification जो है वो दी गए यह bachelor degree आपने कहीं से भी जो है bachelor degree अगर की है किसी भी medium से और किसी भी subject के थूप तो आप जो है इसके लिए apply कर सकते हो ठीक है next दे लेते हैं important आपकी age की बात करें तो अठारा से पंताली साल के बीच में अगर आप हैं अठारा भी और पंताली में ठीक है और एक एक 2019 के according आपकी date अगर age है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं age relaxation आपको पता ही होगा कितना किस category में दिया जाता है ठीक है 22 साथ 2019 अगेन मैं बोल रहा हूँ कि जो आपकी last date है वो 22 साथ 2019 है बट ऐसा मत कीजिए कर जिदनी जल्दी हो सके आप form को fill up कीजिए category अगर फीस की बात करें general category की अगर बात करें तो 400 पे फीस है including general physically disabled ठीक है और जो hearing impaired होते है HP होते है एक service man है HP के ठीक है सभी के लिए जो है आपके other state के जो है उनके लिए क्या है 400 पे फीस है जो आपके SC, ST, OBC, BPL है या फिर general की BPL है ठीक है उनके लिए 100 है और SC of HP और ST of HP OBC, HP ठीक है PWD तो इसके लिए 100 पेस है यह तो आप इस तरह से form भर सकते है बाकि अच्छे से भर सकते है नेक्स बात करें अगर mode of payment की तो आपको पता ही है online आपको payment submit करवानी है जब भी आप पॉँचना चाते हो तो इनके यहाँ पर तीन एक नमबर दिये है जिसके आप 10 पदे से शाम 5 बे तक पोज सकते है कोई भी form आपको पता ही है अगर incomplete रहता है तो उसको rejection में डाल दिया जाता है बहुत कम chances होते हैं इसलिए धंग से भरिये क्योंकि बहुत सारे form जो है आज कल reject होते हैं नेक्स टब बात कर लेते हैं examination scheme की अगर बात करें आपकी pre examination की दो examination होगे एक तो आपका pre होगा फिर आपका होगा means pre की बात करें तो 200 marks का जो है आपका general knowledge का paper होगा और objective type जो है इसमें question आएंगे जिसमें सबसे पहले अगर हिमाचल की बात करें हिमाचल प्रदेश से आपकी history होगी geography होगी social economic होगी जितना भी data हिमाचल प्रदेश से आता है जिसको आप हिमाचल जीके बोलते हो तो 60 marks की आपसे वो पूची जाएगे तीन घंटी के आपके पास timing होगी 200 प्रेशन आएंगे 200 ही उसके आपके पास marks होगे जिसमें आपकी हिमाचल जीके पूची जाएगी second जो आपके पास section आता है वो आता है knowledge of current event of national international importance ठीक है और scientific subject यानि कि कुछ एक आपके पास logic वाले question होगे ठीक है आपके पास current affair होगे वो आपके पास international भी हो सकते है national भी हो सकते है तो 60 marks के जो है है HPPSC के जो exams होते है कि वहाँ पर आपके पास section डिवाइड होते है कि कि section से आपका कितना question पूचे जाएंगे और किस चीज़ पर आपको ज़्यादा concentrate करना है ठीक है आपकी जो भी week होता है आप उस पर अच्छे से prepare कर सकते हो तो हिमाचल जी के आपकी 60 marks की knowledge of current affair आप एक तरह से समझ दीजिए 60 marks के फिर modern history 1857 onwards ठीक है यानि कि 1857 के बाद की जो modern history है वो आपसे पूची जाएगी Indian culture होगा Indian quality होगी Indian economy होगी geography होगी इंडिया की disaster management होगी environment and gender issue and teaching of तो यह जो है आपके 80 marks की पूची जाएगे स्लेबस वही है जो आपका allied में पूचा जाता है पूरा ठीक है कुछ भी यहापर change नहीं है बस थोड़ा marks का change है तो यह आप याद रखेगा 60-60 और 80 पिर अगर आप free को clear कर लेते हो तो आपका जो होता है mains का examination होता है ठीक है परस्ट इसमें जो होता है English होता है ठीक है 1500 marks का 3 घंटे का आपको time मिलता है जिसमें आपके पास English language के बारे में आपके कितनी understanding है वो आपकी देखी जाती है ठीक है दूसरा paper होता है जो आपका हिंदी का होता है 1500 marks का 3 घंटे आपको timing होती है इसमें क्या होता है कि translation English passes आता है ठीक है जो इसको आपको हिंदी में translate करना पड़ता है फिर हिंदी passes आता है ठीक है आपको same language में poetry बगरा दी जाती उसको explain करना पड़ता है ठीक है वही पूची जाएगी history, geography and social development of इमार्च अप्रदेश knowledge of current affairs जो भी होगे आपके international और national current affairs फिर आपकी जो है इंडियन जी के होगी जिसमें modern history आपकी 1857 के बाद की ठीक है उसके बाद होगे आपका इंडियन culture होगे इंडियन polity होगी जोग्रफिय ओप इंडिया होगी आपके महत्मकानदी से related जो भी teachings होती है वो आपको पता होना चाहिए but mains में क्या होता है कि mains में आपको थोड़ी deep knowledge होनी चाहिए ऐसे आप से उपर से उपर question नहीं पूची जाएंगे ठीक है मैं यहां पर दुब़ारा दिखा दिया गया है कि mains subject कौन कौन से है पहला English है फिर Hindi है और फिर है आपका general knowledge 300, 1500 और फिर 200 होगी फिर आपकी फिर आपकी 15 नंबर की जो है evaluation आती है उसके बाद यानि कि आपका पहला pre होगा exam में आप मिलाकर नंबर लोगे तो उसकी percentage को आपको 85 में से आपको उसके marks दिये जाएंगे ठीक है तो यह आपके 85 में से आएंगे ठीक है यानि कि आपका total last में जो paper माना जाएगा वो 100 marks का माना जाएगा 85 प्रस 15 तो आपके जितने भी उसके उपर आपको नंबर नहीं मिलेंगे उसके उपर आपकी percentage decide होगी और फिर आपको 85 marks में से जो है वो नंबर दिये जाएंगे ठीक है दूसरी चीज़ है फिर आपकी आपकी पंदा नंबर की evaluation सबसे पहले जाएगी आपको qualification अगर आपकी जो भी qualification है उसके बेस पर आपको 2.5 marks दिये जाएंगे ठीक है वो आपके decide करेगी कितनी higher आपकी qualification है ठीक है backward area और 65 बिलोंग करते है तो एक marks आपको उसका मिलेगा landless family है या family having less than 1 hectare आपके पास जमीन है तो एक marks उसका मिलेगा no employment certificate है एक marks उसका मिलेगा BPL family है जिनकी income below 40,000 है तो उनको 2 marks उसके मिले जाएंगे widow है, diversity है, institute है, single woman है एक marks उसका मिलेगा, single daughter है orphan है, एक number उसका मिलेगा किसी भी institute में आपने आपने training किये एक number आपको उसका मिलेगा और अगर आपने किसी भी semi government organization में 5 साल काम किया है, तो धाई number आपको उसके मिलेगा अगर मतलब आप पहले से ही job में हो और फिर भी इसके लिए apply कर रहो, तो धाई marks आपको उसके मिलेगा तो ये पूरा pattern है, जिसको आपको मैंने समझा दिया है, अच्छे से शेर किज़ेगा, मैंने चैनल को बहले बार देखेगा, फिसको स्ट्राइब किज़ेगा, थेंक्स वर वाचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे, नेक्स वीडिक के साथ